नमस्कार, welcome to SJtuto। मैं हूं आपका टीचर शुभंकर। आज के इस tutorial में हम लोग maya 2018 में Soccer Ball बनाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम लोग जाएंगे क्रिएट में, पॉलीगॉन प्रिमिटिव्स, यहाँ पे होता है Soccer Ball. Soccer Ball का सेटिंग्स को ओपन करना है। यहाँ पे देखिए ईच फेसेस सेपरेटली ऑप्शन भी है, और या फिर रीसेट करेंगे तो ये आएगा। दो तरह से हम लोग बना सकते हैं। अगर ईच फेसेस सेपरेटली आप करते हैं तो आप लोगों को एक्सट्रूड करना पड़ेगा, और नॉर्मली अगर करेंगे तो आप लोगों को Bevel देके अंदर की तरफ स्केल करना पड़ेगा। तो मैं नॉर्मल जो सेटिंग्स है उसके हिसाब से बना के दिखा रहा हूँ। बंद कीजिए और यहाँ पे ड्रॉ कीजिए। मैं इसका पोजीशन एक्स वाई जेड को ज़ीरो कर देता हूँ। ओके, अब इसको सिलेक्ट करके हम लोग क्या करेंगे, मेश में जाएंगे, मॉडलिंग के अंडर मेश में जाके इसमें दे देंगे Smooth. Smooth का जो डिवीजन रखेंगे दो। अब जब भी हम लोग Smooth देते हैं, देखिए इस टाइप का ऑब्जेक्ट में ये टोटली रेडियल मतलब राउंड नहीं है, तो इसको क्या करेंगे, सिलेक्ट करके हम लोग चले जाएंगे मॉडलिंग के अंदर जो डिफॉर्म है वहाँ पे यूज़ करेंगे स्कल्प्ट मॉडिफायर। स्कल्प्ट मॉडिफायर जब देंगे आउटलाइनर में देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आया है, sculptor on and sculptor strength origin. तो स्कल्प्टर को सिलेक्ट करके स्केल टूल सिलेक्ट कीजिए, आर प्रेस करने से आपका स्केल टूल आएगा। इसको क्लिक एंड ड्रैग करके मिडिल से बड़ा कीजिए, तो देखिए स्कल्प्टर के हिसाब से ऑब्जेक्ट को वो पूरा रेडियल या फिर राउंड कर देगा। Then object को सिलेक्ट कीजिए, इसका हिस्ट्री डिलीट कीजिए, तब जाके स्कल्प्टर जाएगा। तो मैं जाऊंगा कहाँ, edit, delete by type, history, इसका शॉर्टकट है शिफ्ट ऑल्ट डी कर दीजिए। Then आप इसको स्केल करके छोटा भी कर सकते हैं, आपके हिसाब से साइज एडजस्ट कर लीजिए। मैं थोड़ा इसको ऊपर भी उठा रहा हूँ ग्रिड के ऊपर। Then as mode में चलिए, एफ टेन में आप कंपोनेंट मोड में चलेंगे एज सिलेक्शन में। तो यहाँ पे कॉर्नर में जो यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए लूप के लिए, शिफ्ट प्रेस करके मल्टी सिलेक्ट करने के लिए, फिर यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए, फिर एज में डबल क्लिक कीजिए। ये तीनों एज सिलेक्ट करके यहाँ पे सिलेक्ट में मेनू बार में जाइए, सिमिलर कीजिए। देखिए उसके हिसाब से जो जो एज है वो यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। Then हम लोग चलेंगे edit mesh, bevel, control B shortcut है। Bevel करके मैं कंट्रोल ए प्रेस करता हूँ, एट्रीब्यूट एडिटर ओपन होगा, और यहाँ पे जो फ्रैक्शन है इसको मैं कंट्रोल प्रेस करके यहाँ पे लेफ्ट क्लिक करके ड्रैग करूँगा तो पॉइंट के हिसाब से कम ज़्यादा होगा, और सेगमेंट को मैं दो करूँगा और थोड़ा कम कर रहा हूँ मैं पोजीशन। Then फिर से मैं एज मोड में रह के इसमें डबल क्लिक करूँगा, शिफ्ट प्रेस करके इसमें डबल क्लिक करूँगा और इसमें डबल क्लिक करूँगा। Then फिर सिलेक्ट में जाएंगे, सिमिलर करेंगे तो उसके हिसाब से जो भी एज है वो सिलेक्ट हो जाएगा। स्केल टूल प्रेस करेंगे आर, then अंदर की तरफ ड्रैग करिए अंदर की तरफ और थ्री प्रेस कीजिए। देखिए आपको सिलाई का जो ये सीम जो होता है वो कितना अंदर की तरफ चाहिए वो ऐसे डिसाइड कर सकते हैं।
मैं थोड़ा ज़्यादा अंदर कर रहा हूँ और Bevel में जाके यहाँ पे Bevel का जो फ्रैक्शन था और थोड़ा, अब ऑब्जेक्ट मोड में चलते हैं। अब देखिए हम लोग का ये Soccer Ball या फिर football जो है वो कंप्लीट हो गया। अभी थ्री प्रेस करके हम लोग देख रहे हैं, जब भी आप लोग इसको रेंडर करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे वन प्रेस करके आपको मेश में जाके यहाँ पे स्मूथ अप्लाई करना है। स्मूथ का लेवल दो रख दीजिए, उसके बाद आप ये रेंडर करके देख सकते हैं। ओके, अगर आपको ये tutorial अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, Share करें और Subscribe करें मेरे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.